दोस्तों, आज मेरे पास एक बहुत सुन्दर रचना आई है इसमें तीन जनरेशन का सफर है यहनि तीन पीडियों का अंतर है उसका बढ़ना बताया गया सुना आप बहुत मजाएगा दादी से पोती तक मेरी दादी आई थी अपने सुस्राल पालकी में बैठ कर मा आई थी बेलगाडी में मैं गार में आई मेरी बेटी हवाई जास से अच्छा मेरी पोती हनुआन की ट्रिप पर उड़ गई अंतरिक्ष में कच्चे मकान में दादी की जिन्दगी उजर गई पक्के मकान में रही मा मुझे मिला मौज़क का घर बेटी के घर में मारबल पोती के घर में लगे हैं स्लैब ग्रिनाइट की दादी पहनती थी खुरदुरे खद्दर की साड़ी मा की रेश्मी और संबलकुरी मैंने पहनी हरतरे की फशनेबल साड़ी बेटी की हैं सलवार कमी, जीन्स और टॉप्स मेरी पोती पहन रही हैं सकन फेटिंग, टी शर्ट और शर्ट्स लकड़ी के चूलिय में किसी जमाने में खाना बकाती थी दादी मा की भी थी कोई लेकी सिगड़ी और हीटर मेरे हिस्से में आया गैस का चूला जहां बेटी की रसुई होती माइक्रोवेव ओवन से पोती आधे दिन घर चलाती डब्बे के खाने से दादा जी से कुछ कहने को दादी इंतजार करती थी सवेरे लाल टेन के बुझने तक और मा बात करती पिता जी से ऐसे मानो दिवार से बोल रही और मैं इंसे बात करती अजी सुनते हो मेरी बेटी दादा जी को नाम से बुलाती पोती आवाज लगाती दामाद को है हनी दादी बती आती थी दादा जी से आदी बात सीने में दबा कर मा बोलती पिता जी की हां में हां मिला कर मैंने इनकी कई बातों पर सवाल उठाए मेरी बेटी तो दामाजी की बोलती बंद कर देती अपने तरक से उधर बातों में पोती अपना अधिकार वसूलती दामाज से कई बच्चों की माँ थी दाती माँ के बच्चे उससे कुछ कम थे मेरी गोद में बच्चे दो ही अच्छे बेटी की तो आँख का तारा उसका इकलाता पोती मा वनने को ढून रही है किराई की कोक दादी मोध होती थी मुलतानी मिट्टी से मा सिल्वट्टे से पिसी हुई हल्दी से मैं सावन से धोती मेरी बेटी फेस वाश से दादी कहा था बहुत बड़ा परिवार मा भी पिस जाती थी परिवार की भीड में मैं कभी सस्राल जाती तो कभी साथ ससुर मेरे पास आकर रहते मेरी बेटी साथ ससुर को कुछ दिन के लिए रखती एक घूंसला नुमा कमरे में वो भी हिस्से में जब उसकी बारी आती पोती अभी से बात कर चुके वरधा अश्रम वालों से अपने अपने साथ ससुर के बढ़ापे के लिए दादी की सोच और उसकी रीद थी बाबा आदम के जमाने की मा की रूडी वादी मेरी आधुनिक पर बीटी की सोच अत्या धुनिक जबकि मेरी नातिन पाचरन और उच्चारन दौनों में उत्तरा धुनिक इस तरह पिड़ी आगे बढ़ रही है पुरानी को मसल कर समय की धारा बदल रही नई को समार कर हमारे देखते बदल गया सब कुछ दादी से पोती थे है ना महसूस कीजेगा कभी याद कीजेगा अपने पुराने वक्त को अपने पुराने दौर को क्या सच में ऐसा हुआ है क्या सच में ऐसा हो रहा है